नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर Sundeep Katarria और स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल पर। इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं इस माह का राशिफल, जिसमें हम चर्चा करेंगे कि कैसा रहेगा इस माह आपका करियर, धन, व्यवसाय और निवेश, शिक्षा, प्यार, रिलेशनशिप, वैवाहिक जीवन और स्वास्थ्य। सबसे पहले हम आपकी कुंडली में इस महीने के ग्रहों का गोचर देख लेते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दो मई को शुक्र वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। दस मई को मंगल कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। पंद्रह मई को बुध मेष राशि में मार्गी हो जाएंगे। पंद्रह मई को ही वो सूर्य मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में चले जाएंगे और तीस मई को शुक्र मिथुन राशि से निकलकर कर्क राशि में चले जाएंगे। इस महीने बृहस्पति मेष राशि में रहेंगे, शनि कुंभ राशि में रहेंगे, राहु मेष राशि में और केतु तुला राशि में रहेंगे और चंद्रमा हर दो ढाई दिन के अंदर राशि परिवर्तन करते ही रहेंगे। वृषभ राशि के जातकों के लिए यह महीना चुनौतीपूर्ण कहा जा सकता है, क्योंकि महीने की शुरुआत में बृहस्पति जी के साथ साथ सूर्य, बुध और राहु बारहवें भाव में उपस्थित होंगे। वृषभ राशि के जातकों की कुंडली में शनि दसवें भाव में और केतु छठे भाव में गोचर करेंगे। इन ग्रहों के गोचर के कारण वृषभ राशि के जातकों को अपनी दैनिक गतिविधियों के साथ साथ अपने करियर का विकास, अधिक धन कमाना और पारिवारिक मामलों में कुछ बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। बेशक कुछ विकास की संभावनाएं भी बन सकती हैं, लेकिन ये आपकी कड़ी मेहनत और निरंतर प्रयासों से ही संभव हो सकती हैं। आपकी कुंडली के बारहवें भाव में बृहस्पति के गोचर के कारण आप आध्यात्मिक गतिविधियों में अधिक रुचि ले सकते हैं। कुछ जातक इस माह धार्मिक स्थलों की यात्रा पर भी निकल सकते हैं। मई का महीना आपके जीवन में कैसा रहेगा, परिवार, करियर, स्वास्थ्य, प्रेम आदि क्षेत्रों में कैसा फल मिलेगा, ये जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वृषभ राशि के जातकों के लिए शनि दशम भाव में स्थित है और ये आपका करियर का भी भाव है। अपने स्वभाव के कारण शनि की उपस्थिति आपको जीवन में चुनौतियां दे सकती है और देरी ला सकती है। इसलिए वृषभ राशि के जातकों को अच्छा लाभ पाने के लिए अतिरिक्त प्रयास और धैर्य रखने की आवश्यकता पड़ेगी।
इस महीने ग्रहों के गोचर के कारण नौकरी पेशा जातकों को अपनी मेहनत के लिए पदोन्नति के रूप में लाभ मिलने में देरी का सामना करना पड़ सकता है और कुछ जातकों को नौकरी में अनवांटेड ट्रांसफर्स का भी सामना करना पड़ सकता है। बिजनेस ओनर्स के लिए ये महीना कम अनुकूल लग सकता है और वह अधिक लाभ पाने की स्थिति में नहीं हो सकते हैं। बहुत ज्यादा कंपटीशन के चलते या आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज की मांग में कमी जैसी स्थितियां बन सकती हैं। साथ ही जो वृषभ राशि के जातक बिजनेस में हैं उन्हें वीक प्लानिंग और अपने पार्टनर से समर्थन की कमी के कारण नुकसान का भी सामना करना पड़ सकता है। धन और वित्तीय स्थिति, इस महीने के दौरान आपके खर्चे सामान्य से भी अधिक हो सकते हैं क्योंकि चार चार ग्रह बृहस्पति, राहु, सूर्य और बुध आपकी कुंडली के बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। ध्यान रहे, बुध आपके दूसरे भाव के स्वामी हैं जो कि धन का भाव है, जो कि इस महीने खर्चे के भाव यानी कि बारहवें भाव में गोचर कर रहे होंगे। इसलिए धन के मामलों में वृषभ राशि के जातकों को ये महीना थोड़ा चुनौतीपूर्ण लग सकता है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि बारहवें भाव में बृहस्पति, राहु, सूर्य और बुध की संयुक्त उपस्थिति से आपको लाभ मिलने में थोड़ी देरी हो सकती है और वित्तीय स्थिति और आपके लक में भी थोड़ा उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। स्वास्थ्य को लेकर खर्चों में वृद्धि हो सकती है और इस तरह से वृषभ राशि के जातकों के लिए धन बचाने की संभावना कम ही होगी और यदि आप इसके लिए प्रयास भी करते हैं तो इसे बेहतर स्थिति में नहीं रख पाएंगे। इस महीने शुक्र ग्रह आपको कुछ राहत दे सकता है जिससे आपको कुछ धन कमाने के मौके मिल सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि क्या आप अपनी कुंडली का खुद विश्लेषण करना चाहते हैं या क्या आप एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर बनना चाहते हैं? अगर आपका उत्तर है हाँ, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमने ज्योतिष, अंक ज्योतिष यानी कि न्यूमरोलॉजी, Prashna Shastra के वीडियो कोर्सेस बनाए हैं जिनके द्वारा आप भी बहुत आसानी से घर बैठे इन ज्योतिष विद्याओं को सीख सकते हैं। इन कोर्सेस को पाने के लिए हमने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जहां से आप इन कोर्सेस को प्राप्त कर सकते हैं। आइए अब बाकी के राशिफल के बारे में बात करते हैं। बृहस्पति, राहु, सूर्य और बुध के बारहवें भाव में गोचर के कारण वृषभ राशि के जातकों को इस महीने के दौरान नींद से संबंधित समस्याओं यानी कि परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है।
मई के महीने में वृषभ राशि के जातकों का स्वास्थ्य ठीक ठाक ही रहेगा, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं ना मॉडरेट। राहु के साथ बारहवें भाव में बृहस्पति का गोचर स्थिति को थोड़ा कठिन बना सकता है। साथ ही सूर्य बारहवें भाव में पंद्रह मई तक रहेंगे, उसके बाद वह प्रथम भाव में चले जाएंगे और तब तक ये आपको थोड़ी चिंता, थोड़ा तनाव आदि दे सकता है। पंद्रह तारीख के बाद सूर्य का प्रथम भाव में गोचर स्वास्थ्य के लिए अच्छी ऊर्जा दे सकता है, लेकिन साथ ही साथ चतुर्थ भाव पर शनि की दृष्टि सुख सुविधाओं में कमी का कारण भी बन सकती है। वृषभ राशि के जो जातक प्रेम संबंधों में हैं, उनके लिए यह महीना मधुर और सौहार्दपूर्ण संबंधों के लिए उपयुक्त नहीं लग रहा है। अपने प्रेमी के साथ आपसी तालमेल में कमी हो सकती है। सिंगल वृषभ राशि के जातकों को इस माह प्रेम में सफलता मिलने के आसार कम दिख रहे हैं। वृषभ राशि के जातक जो पहले से ही शादीशुदा हैं, उनके लिए वैवाहिक मामलों में यह महीना थोड़ा कठिनाई भरा हो सकता है, क्योंकि खुशी का सार इस दौरान गायब होगा। परिवार में खुशहाली देखने के लिए परिवार के सदस्यों के बीच तालमेल बिठाने की जरूरत पड़ सकती है। ऐसा इस कारण से हो सकता है क्योंकि अनवांटेड तरीके से तीखी बहस और गर्मा-गर्मी हो सकती है। इससे परिवार में सामंजस्य कम होने की संभावना रहेगी, इसलिए इन बातों का ध्यान रखें। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़रूर लाइक करें और शेयर करें। हम आगे भी बहुत से उपयोगी वीडियोस लाने वाले हैं। उन वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को भी ज़रूर क्लिक कर दें। हमेशा की तरह आप हमें अपना प्यार, सहयोग और सुझाव देते रहें। इससे हमें बहुत प्रेरणा, बहुत बल मिलता है। आने वाला समय आपके लिए मंगलमय, खुशहाल रहे, यही मेरी शुभकामनाएं हैं।